अगर आपके पास है गूगल टीवी या फिर एंड्रॉयड टीवी और उसमें जब आप अपने गूगल असिस्टेंट या वॉइस असिस्टेंट के बटन को यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपका वॉइस असिस्टेंट काम नहीं करता है, वर्क नहीं करता है या कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसे ठीक कैसे करें। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपनी टीवी की सेटिंग्स में चले जाएं, यहाँ पर सेटिंग्स में जाकर ओके करें। अब इसके बाद नीचे की तरफ आएं, यहाँ पर आप देख पाएंगे accounts and sign in, okay कर लें इस पर। इसके बाद यहाँ पर आपको आपकी जीमेल आईडी दिखाई देगी, इस पर आप क्लिक कर लें। अब आप नीचे की तरफ जाएं, यहाँ पर आप देख पाएंगे अपना गूगल असिस्टेंट, इस पर ओके कर लें। अगर यह बंद है तो आप यहाँ से बंद करके इसे चालू कर लें, अगर यह बंद है तो आप इसे ऑन कर लें, अगर ऑलरेडी ऑन है तो आप एक बार ऑफ करें, पाँच से छह सेकंड वेट करें और वापस से ऑन करें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सर्चेबल ऐप्स का ऑप्शन आएगा तो इस पे ओके करें और यहाँ पर आपको अपनी लाइव टीवी को इनेबल कर देना है, अगर ऑन है तो बंद करके वापस से ऑन कर दें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सेफ सर्च का ऑप्शन होगा तो सेफ सर्च को भी आप यहाँ पर ऑन कर दें। ये करने के बाद आपको अपनी टीवी को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर बंद करके चालू करना है। रीस्टार्ट कर ले। रीस्टार्ट कैसे करते हैं, यहाँ से बैक आ जाए, बैक आ जाए पूरी तरीके से और यहाँ पर सिस्टम में आ जाए और इसके बाद यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन दिख जाता है, इस पर ओके करें और यहाँ पर रीस्टार्ट पे क्लिक कर लें और इसके बाद जैसी टीवी आपकी ऑन होगी आपकी गूगल असिस्टेंट या वॉइस असिस्टेंट की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Bye bye.